eduseeker में आपका स्वागत है। Rudolphs जो चाहे ही दिखने में फॉरेनर थे, लेकिन उनको एक इंडियन से भी ज़्यादा इंडियन माना जाता था। ये कहा जाता था कि इंडिया को लेकर जो इनकी समझ है वो एक आम इंडियन से कई ज़्यादा थी। इन्होंने इंडिया पर इस तरह से स्टडी की कि इंडिया को लेकर जो वेस्टर्न स्कॉलर की अजम्पशन थी उसको पूरी तरह से बदल कर रख दिया। तो ऐसी इन्होंने इंडिया पर कौन सी पाथ ब्रेकिंग स्टडी की थी जिसकी वजह से इंडिया और इंडिया की पॉलिटिक्स को समझने का एक बिल्कुल नया नजरिया दुनिया के सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जानते हैं उनकी लाइफ के बारे में। लॉयड Rudolph जो थे वो यूएसए की शिकागो सिटी में नवंबर 1927 में पैदा होते हैं और सूजन Rudolph जो थी वो जर्मनी के मैनहेम शहर में अप्रैल 1930 में पैदा होते हैं। नाजी ब्रुटैलिटी को देखते हुए इनकी जो फैमिली है वो यूएसए में 1939 में मूव कर जाती है और सूजन Rudolph तब 9 इयर्स की थी जब उन्हें यूएसए लेकर आया गया था। यहीं पर अपनी वो पढ़ाई भी पूरी करती है और हार्वर्ड में वो लॉयड Rudolph के साथ मिलती है। ये दोनों मिलते हैं और 1952 में एक दूसरे से मैरिज करवा लेते हैं। अगर आपको लगता है कि ये जो स्कॉलर्स होते हैं बहुत ही पढ़ाकू किस्म के होंगे, किसी लाइब्रेरी में पढ़े रहते होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। 1956 में इन्होंने लंदन से इंडिया का एक रोड ट्रिप निकाला लैंड रोवर से। ये ट्रिप इतना फेमस है कि इस पर इन्होंने अपनी एक बुक भी लिखी है जिसका नाम है destination India from London overland to India and what we learn there, जो अभी 2014 में इन्होंने पब्लिश की थी। इंडिया आकर इंडिया के पॉलिटिकल इकॉनमी और सोशल एस्पेक्ट को इतना अच्छे से इन्होंने स्टडी किया कि 2014 में इन्हें पद्म भूषण भी दिया जाता है। इंडिया पर इन्होंने काफ़ी बुक्स और आर्टिकल्स लिखे हैं, जिनमें से कुछ मेजर वर्क्स जो हैं वो आपकी स्क्रीन में हैं, वो आप देख सकते हैं, जो आपकी एग्जाम के लिए ज़रूरी है। अब हम समझते हैं इनके Political Ideas को। सबसे पहली चीज़ तो हमें यह समझनी है कि जो पॉलिटिकल साइंस में पेरेस्ट्रोइका मूवमेंट आती है 2000 में, उससे ये काफ़ी इंस्पायर थे। ये एक मूवमेंट ऐसी थी जो ऑब्जेक्टिव ट्रूथ और यूनिवर्सैलिटी जैसे आइडिया को चैलेंज करती थी। ये चैलेंज करती थी कि पॉलिटिकल साइंस में जो क्वांटिटेटिव मेथडोलॉजी की डोमिनेंस है उसकी जगह ये क्वालिटेटिव मेथडोलॉजी को पॉलिटिकल साइंस में इंट्रोड्यूस करना चाहते थे। इसी के चलते हुए इन्होंने ये कहा था कि इंडिया की अगर पॉलिटिक्स को किसी ने समझना है तो वो हम वेस्टर्न थ्योरी से नहीं समझ सकते। इसलिए इन्होंने ये सुझाव दिया कि इंडिया को समझने के लिए, इंडिया की पॉलिटिकल डेवलपमेंट को समझने के लिए कुछ अल्टरनेटिव वेज होंगे और वही अल्टरनेटिव इन्होंने सुझाव किया। इनकी सबसे पहली book the modernity of tradition में ये एक बहुत ही दिलचस्प बात करते हैं। ये कहते हैं कि ज़्यादातर वेस्टर्न स्कॉलर ने ये अजम्पशन दी है कि इंडिया का जो ट्रेडिशन है वो मॉडर्न सिस्टम के अगेंस्ट खड़ा होता है, इंडिया को मॉडर्न नहीं बनने देता। लेकिन वो कहते हैं ये अजम्पशन बिल्कुल गलत है। वो कहते हैं कि रैदर इंडिया का जो ट्रेडिशन और नॉर्म्स है उसने इंडिया को मॉडर्न होने में बहुत ज़्यादा मदद की है। किस तरह से मदद की है उसको भी हम एक एक करके डिटेल में समझेंगे। तो ये तीन ट्रेडिशनल वैल्यूज़ को स्टडी करते हैं, पहली कास्ट, फिर करिश्मेटिक लीडरशिप और तीसरी है लीगल कल्चर। इन तीनों वैल्यूज़ ने ये मानते हैं कि इंडिया को किसी ना किसी तरह से मॉडर्नाइज किया है। सबसे पहले हम समझते हैं कि कास्ट ने कैसे इंडिया को मॉडर्नाइज किया है।
Rudolphs का कहना है कि जो इंडिया में कास्ट है वो ट्रेडिशनली संस्कृताइजेशन के लिए लड़ती है, यानी वो जो है अपनी पोजीशन को बेहतर बनाना चाहती है, जिसमें वो टेम्पल एंट्री की डिमांड करती है। वो अपने लोगों को कहती है कि वो वाले काम छोड़ दो जिसकी वजह से हमारी कास्ट जो है वो बदनाम है, या फिर कुछ ऐसे रिचुअल्स या ऐसे ट्रेडिशन हमारे कास्ट के नाम के साथ जुड़े हुए हैं, हमें उन्हें परफॉर्म करना बंद होगा। ट्रेडिशनली कास्ट जो थी इसी डिमांड को लेकर थी, लेकिन जैसे इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आए और कॉलोनियलिज्म खत्म हुआ, मॉडर्न टाइम्स आया, तो इंडिया में कास्ट ने एक नया रूप ले लिया, वो था इंटरेस्ट ग्रुप का, जिसको रजनी कोठारी भी कहते हैं कि इंडिया में कास्ट जो है एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करती है। तो ये जो कास्ट ग्रुप्स थे ये चाहते थे कि इंडिया में जो पॉलिटिक्स है उसमें हम किसी तरह से आए, हमें पॉलिटिक्स का एक्सेस जो है वो दिया जाए। और दूसरी साइड पर जो भी इंडिया की पॉलिटिकल पार्टीज थी वो हर तरह की कास्ट को खुश करना चाहती थी, हर एक कास्ट का जो वोट बैंक है उसको और भी ज़्यादा कंसोलिडेट करना चाहती थी। इसलिए Rudolphs कहते हैं कि इस कास्ट की वजह से इंडिया में सेकुलराइजेशन और डेमोक्रेटाइजेशन हुई। एक एग्जाम्पल भी देते हैं कि हर पॉलिटिकल पार्टीज में आप देख सकते हैं कि कोई ना कोई कास्ट का पर्सन जरूर होगा। तो इस तरह से कहते हैं कि इंडिया की जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो एक कोलिशन बन चुका है कास्ट सेगमेंट्स का। तो Rudolphs मानते थे कि कास्ट ने इंडिया को मॉडर्नाइज करने में, सेकुलराइज करने में, डेमोक्रेटाइज करने में बहुत मदद की है। अब इनकी सेकंड ट्रेडिशनल वैल्यू जो करिश्मेटिक लीडरशिप थी, इसने भी इंडिया को मॉडर्नाइज करने में मदद की है, जिसमें ये गांधी को ज़्यादा स्टडी करते हैं। ये मानते हैं कि महात्मा गांधी ने इंडिया में वर्नैकुलर लैंग्वेज को यूज़ किया, लोगों की लैंग्वेज में उन्हें समझाने की कोशिश की, जैसे कि उन्होंने अपनी पॉलिटी को समझाने के लिए स्वराज और राम राज्य जैसे आइडियाज यूज़ किए। उन्होंने कई सारे ऐसे इंडियन सिंबल्स और स्टाइल पॉलिटिक्स में यूज़ किया जिनको लोगों को समझना और भी ज़्यादा आसान हुआ, जैसे चरखा और खादी को उन्होंने यूज़ किया। तो इससे Rudolph ये कहना चाहते हैं कि महात्मा गांधी ने इंडिया के ट्रेडिशन को यूज़ करते हुए इंडिया को मॉडर्नाइज किया। मॉडर्नाइज करने का यहाँ पर मतलब है कि इंडिया को पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में लेकर आए, मास मोबिलाइजेशन की, जिसकी वजह से लोग जो है पॉलिटिक्स में एक्टिव होना शुरू हो गए, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की डिमांड करने लगे, ब्रिटिश से आज़ादी की मांग करने लगे। सो इंडिया को मॉडर्नाइज करने में गांधी जी का बहुत बड़ा हाथ था। अब तीसरी ट्रेडिशन की बात करते हैं जो है लीगल ट्रेडिशन। Rudolphs ये ऑब्जर्व करते हैं कि इंडिया में जो ट्रेडिशनल लॉ पाए जाते हैं वो उनकी कंटिन्यूटी किसी तरह से बनी रहती है। वो किस तरह से? सबसे पहले तो वेस्टर्न स्कॉलर की ये जो अजम्पशन थी कि इंडिया में जो ब्राह्मणिकल लॉ है वो ज़्यादा प्रिवेलेंट है, ये मानते नहीं, ये लेस प्रिवेलेंट है, इनका ज़्यादा रोल नहीं है जितना ज़्यादा कस्टमरी लॉ जो है इंडिया में ज़्यादा है। कस्टमरी लॉ का मतलब है जो रिलीजियस बेस्ड पर्सनल लॉ होते हैं वो इंडिया में ज़्यादा माने जाते हैं।
सो ब्रिटिशर ने क्या किया, धर्मशास्त्र के कुछ प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट किया, उनको अपने अकॉर्डिंगली मॉडिफाई किया ताकि एक इंडिया में नेशनल लॉ कोड वो लेकर आ सके। और इस नेशनल लॉ कोड के चलते हुए इंडिया को एक सेकुलर लॉ भी मिला है और उसके साथ इंडिया के जो पर्सनल लॉ है, जैसे मुस्लिम पर्सनल लॉ है, उसमें इंटरफेरेंस नहीं की गई ब्रिटिशर के द्वारा। इसी तरह इंडिया ने इस चीज़ को भी कंटिन्यू रखा, इसी लीगल ट्रेडिशन को कंटिन्यू रखा, जिसमें कुछ नेशनल लीगल लॉ भी है, कॉन्स्टिट्यूशन भी है, इसके साथ पर्सनल रिलीजन्स लॉ भी जो है वो भी साथ साथ चल रहे हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इंडिया का जो लीगल ट्रेडिशनल सिस्टम है वो इंडिया को मॉडर्नाइज करने के अगेंस्ट खड़ा नहीं होता है, वो इंडिया के मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ वो भी चलता आ रहा है, वो भी चल रहा है। तो बेसिकली Rudolphs इसमें ये समझा रहे हैं कि इंडिया का जो भी ट्रेडिशन रहा है और जो भी मॉडर्न वैल्यूज़ रही है, ये एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े नहीं होते, ये एक साथ मिलकर जो है काम कर रहे हैं इंडिया में। इनका एक और इंपॉर्टेंट आइडिया है, ये इंडिया को वीक और स्ट्रॉन्ग स्टेट डिफाइन करते हैं। आप कहोगे कि ये कैसे पॉसिबल है, जहां तो इंडिया वीक स्टेट होगी जहां फिर स्ट्रॉन्ग स्टेट होगी, लेकिन ये मानते हैं इंडिया वीक और स्ट्रॉन्ग स्टेट दोनों ही हैं। किस तरह से ये स्ट्रॉन्ग स्टेट कैसे है? ये स्ट्रॉन्ग स्टेट इसलिए है क्योंकि इसने मैनेज किया है लार्ज इंडस्ट्रीज को इस्टेब्लिश करने में, पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट्स इंडिया में मिनिमाइज किए गए हैं, और जो इंडिया की जो प्रोफेशनल ब्यूरोक्रेसी है, जिनको वो स्टील फ्रेम कहते हैं इंडिया का, उसने स्टेट के अपरेटस को यानी स्टेट के फंक्शंस को और भी ज़्यादा इंडिया में एक्सपैंड किया है। अब ये इंडिया किस तरह से वीक स्टेट है? इंडिया वीक स्टेट इसलिए है क्योंकि रूरल एरियाज में ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं कर सका इंडिया। इंडिया वीक स्टेट है क्योंकि इंडिया में जो स्टेट है और इंडिया की जो मेन पार्टी है कांग्रेस, वो इंदिरा गांधी के टाइम पर डी इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कर दी गई, जिसका मतलब है कि इंस्टीट्यूशनली इंडिया इतना स्ट्रांग नहीं रहा। Rudolphs मानते हैं कि इंडिया में अनऑफिशियल सिविल वॉर्स भी चलते हैं, कास्ट और क्लासेस में कई तरह के कन्फ्लिक्ट चलते हैं जिनको इंडिया रिजॉल्व करने में फेल होता है। इसी तरह इंडिया में जो रिलीजियस फंडामेंटलिज्म है उसको भी कंट्रोल करने में इंडिया की स्टेट जो है वो वीक रही है। इस तरह से इंडिया की स्टेट एक टाइम पर स्ट्रांग भी है और वीक भी है। और अब हम समझते हैं इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडिया, वो है इंडिया की पॉलिटिकल इकॉनमी को लेकर इन्होंने कौन-कौन सी ऑब्जर्वेशन दी थी। पॉलिटिकल इकॉनमी को लेकर जो इन्होंने एक बुक लिखी थी इन pursuit of lakshmi, वो काफ़ी फेमस है, जिसमें इन्होंने बताया था कि इंडिया में चार तरह की एग्रेरियन क्लासेस पाई जाती है: agricultural labourers, small holders, bullock capitalist और फोर्थ लार्ज लैंड ओनर्स। और मानते थे कि वो सबसे इंपॉर्टेंट क्लास bullock capitalism है। किस तरह से ये इंपॉर्टेंट क्लास है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। वो मानते थे कि इंडिया में जो ये bullock capitalism वाली क्लास है ये ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद इमर्ज होती है और ये नंबर में भी ज़्यादा है, उनके पास लैंड एरिया भी ज़्यादा है, ये मिडिल क्लास क्लास है और ये सेल्फ कल्टीवेटर है। सेल्फ कल्टीवेटर का मतलब है अपने लैंड पर खुद खेती करते हैं, ठीक है, अपना लैंड आगे कॉन्ट्रैक्ट पर किसी को नहीं देते खेती करने के लिए। तो इनके पास 2.5 से लेकर 14.5 तक एकड़ ऑफ लैंड जो है रहता है। और ये क्लास इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि Rudolph मानते थे इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली इसने इंडिया को काफ़ी इन्फ्लुएंस किया है, इसलिए ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद जो इंडिया सिस्टम आता है उसको Rudolph bullock capitalism कहते हैं। एक और इंपॉर्टेंट आइडिया इनका समझते हैं, वो है कमांड एंड demand polity को लेकर। ये मानते हैं command polity इंडिया में वो है जहां पर स्टेट की हेजमनी प्रिवेल करती है, मतलब जिसमें स्टेट जो है, गवर्नमेंट जो है, वो सोसाइटी की डिमांड्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देता और अपना लॉन्ग टर्म विजन को लेकर प्लान्स करता रहता है। लेकिन इंडिया में demand polity भी काम करती है जिसमें सोसाइटी की जो डिमांड्स है वो स्टेट को माननी पड़ती है इलेक्टोरल प्रेशर को फेस करते हुए। इस तरह से कहते हैं, इस तरह से Rudolph कहते हैं कि इंडिया में command polity और demand polity को लेकर टसल चलती रहती है। ना इंडिया कभी पूरी command polity बन पाया है और ना ही कभी पूरी तरह demand polity बन पाया है। इंडिया की इकॉनमी को डिफाइन करने के लिए ये एक और टर्म यूज करते हैं, वो है फेडरल मार्केट इकॉनमी। तो फेडरल मार्केट इकॉनमी का आइडिया क्या है? इस आइडिया को न्यू इमेजिन इकॉनमी वो कहते हैं। 1990s के रिफॉर्म्स के बाद स्टेट जो है Rudolph मानते हैं एज ए एंटरप्रेन्योर इमर्ज हुई है इंडिया में। वो मानते हैं कि इंडिया में जो command polity है उससे जो है अब शिफ्ट होकर इंडिया फेडरल मार्केट इकॉनमी की तरफ चला गया है। command polity में इंडिया की इकॉनमी काफ़ी सेंट्रलाइज थी, काफ़ी प्लान्ड थी और स्टेट जो है काफ़ी इकॉनमी को कंट्रोल करती थी। लेकिन फेडरल मार्केट इकॉनमी में जो इकॉनमी है वो काफ़ी डिसेंट्रलाइज हो गई है, मार्केट को काफ़ी ओपन कर दिया है। तो इस तरह से इंडिया जो है अब फेडरल मार्केट इकॉनमी बन चुका है। इसके कुछ और भी कारण रहते हैं, जैसे कि पार्टी सिस्टम में भी इंडिया में चेंज आया है। वन पार्टी डोमिनेंस से इंडिया जो है मल्टी पार्टी सिस्टम बनता है नाइन्टीज़ में, और जिसके चलते हुए पार्टीज़ की जो आइडियोलॉजीज़ हैं, जो उनकी प्रैक्टिसेस हैं, उनमें भी चेंज आया है। जो पॉलिसीज़ वो लेकर आया आते हैं नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद, जैसे इकोनॉमिक पॉलिसी आती है, उसमें भी चेंज आया है, क्योंकि ये स्ट्रिक्टली सोशलिस्ट स्टेट जो इंडिया की इकॉनमी को कंट्रोल करे ऐसी जो धारणा थी 1947 के बाद, उससे ऊपर उठकर इंडिया जो है अब फेडरल मार्केट इकॉनमी बन चुका है। Rudolph के बारे में कुछ और बोनस फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि सबसे पहली चीज़, इलेक्शन कमीशन को इन्होंने bulwark of free and fair elections कहा है। इनका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन नाइन्टीज़ के टाइम पर इंडिया में इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है कि इंडिया के लोगों का विश्वास इलेक्शन कमीशन में इतना ज़्यादा बढ़ जाता है, कैबिनेट और पार्लियामेंट में भी उतना विश्वास उनको नहीं रहता। तो ये इस तरह इलेक्शन कमीशन के इलेक्शंस में जो रोल है उसको लेकर अप्रिशिएट कर रहे हैं। और ये मानते हैं कि इंडिया में चाहे पॉवर्टी आ जाए या लैंडलेसनेस की सिचुएशन आ जाए, इस सभी चीज़ों की वजह से प्रोटेस्ट अपने आप नहीं होने शुरू हो जाते। उसके लिए इंटरवीनिंग एजेंसी चाहिए। इंटरवीनिंग एजेंसी वो चाहे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है, जहाँ कोई प्रेशर ग्रुप हो सकता है। जब ये इन्वॉल्व हो गए तभी इंडिया में मोबिलाइजेशन होगी, तभी प्रोटेस्ट जो है पॉसिबल हो सकते हैं।
टी एन मदान का मानना है कि जो Rudolphs है उन्होंने इंडिया पे इस तरह से स्टडी की है कि इंडिया के जो अनफेमिलियर चीज़ें थी लोगों को जो है उन्होंने उन अनफेमिलियर के साथ फेमिलियर कराया है। सुरिंदर एस जोधका जो खुद भी कास्ट पर काफ़ी कुछ लिखते हैं, वो मानते थे कि Rudolphs ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले इंडिया में कास्ट एसोसिएशंस को लेकर स्टडी की थी। इस वीडियो को बनाने के लिए जो सोर्सेज को यूज़ किया है वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको लगता है कि eduseeker चैनल आपके एग्जाम प्रेपरेशन में किसी तरह से सपोर्ट कर रहा है तो आप भी इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं ज्वाइन बटन पर क्लिक करके इसकी membership को लेकर। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.